हाई एवरीवान कैसे हैं आप लोग आई होप अच्छे होंगे आज हम बनाने जा रहे हैं भंडारे वाली आलू की सबजी देखें आलू उगला हुआ है इधर टमाटर है हरी मीर्च है आलू बाल के फोड के रख लिए ये धन्या की पत्ती है सूख गई इसको पानी भीगा के रखें तो चलिए अब बनाने जा रहे हैं आलू की सबजी भंडारे वाली आप कडाही को गैस पर रख दे रहे हैं अब इसमें तेल डालेंगे तेल हमारा गरम हो गया है यह आधा चमत जीरा पहले डालेंगे क्योंकि बंडारे का बन रहा है तो इसमें लसन प्याज नहीं रहेगा जीरा चटकने लगेगा देखें जीरा हमारा चटकने वाला है अब इसमें हम डालेंगे चटकने वाल मिर्ची और टमाटर यह है धनिया गरम मसाला हल्दी लाल मिर्ची और नमाग दो चमच धनिया है थोड़ा सा गरम मसाला आधा चमच लाल मिर्ची और आधा चमच हल्दी नमक अपने स्वाधन सार डालिए अभी टमाटर के पानी में मसाला भूंड ले रहा है और मसाला जलना जाए इसलिए थोड़ी देर में हम पानी डालेंगे देखे मसाले में पानी डाल दी है मसाला भूंड रहे है ताकि जलने वाला ना टेस्ट आए अब मसाला में रहो चुका है देखे तेल उपर उपर दिख रहा है मसाला अच्छी तरह पक गया है मसाले को चला के एक दो बार अब इसमें आलू डालेंगे वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए वेल आइकन प्रेस करना न भूलें देखे इसका कलर कितना अच्छा आया है अब आलू में मसाला मिल चुका है अब इसमें पानी डालेंगे थोड़ी दिर में जितना दूर आलू है उतना दूर पानी इसमें डाल देंगे और इसको मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे देखे ग्रेवी भी पक चुकी है इसमें भी किनारे किनारे तेल आ चुका है अभी ग्रेवी पतला लग रहा है लहीं अभी थोड़ी देर जब गैस बंद कर देंगे तो जम जाएगा ये कसूरी मेती है थोड़ा सा डाल ले रहे हैं अभी धन्या की पत्ती है उसको बाद में डालेंगे अब देखे सबजी तयार हो गए है कितने अच्छी लग रहा है अब इसको हम कटोरी में निकाल लेंगे देखे अभी गरम ही है इसलिए ग्रेवी थोड़ी पतली लग जाएगी ठंडी होने पर जम जाएगी है वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद थैंक यू फॉर वाचिंग लाइक सब्सक्राइब जरूर करें देखे सबजी कितनी अच्छी लग रही है